कल क्या हुआ, बड़े भाई का फ़ोन आया गांव से, कहने लगे कि शालू आपके लिए एक रेसिपी है और आप अपनी फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। तो मैंने कहा बताइए। उन्होंने कहा कि गाजर का रायता। तो जैसे एक्सप्रेशन आपके फेस पे है सेम वैसे ही मेरे फेस पर भी थे, क्योंकि गाजर का रायता तो हम बनाते ही हैं नॉर्मली, लेकिन उन्होंने जो ट्रिक बताई वो ट्रिक से मैंने आज तक नहीं बनाया था और जब मैंने बनाया तो बहुत टेस्टी रायता बना। तो आपने भी अगर ये ट्रिक पहले यूज़ की है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और नहीं की है तो भी बताना। तो चलिए शुरू करते हैं इस नई ट्रिक के साथ गाजर का रायता बनाना। यहाँ पर मैंने ली है तीन गाजर, जिनको मैंने अच्छे से छीलकर और वॉश कर लिया है और इनको बारीक बारीक पीसेस में मैंने काट लिया है। पीसेस ना हमें ज़्यादा मोटे रखने हैं ना ज़्यादा बारीक। और इसको अब हम लेंगे कुकर में। कुकर में डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, जिससे ये गल जाए, और थोड़ा सा डाल देंगे पानी, लगभग आधा ग्लास पानी मैंने मुश्किल से डाला है। और इसमें लगाएंगे हम दो सीटी। दो सीटी लगने के बाद हमारी जो गाजर है वो अच्छे से गल जाएगी और उसको निकाल लेंगे हम एक बर्तन में ठंडा होने के लिए। और जब हमारी गाजर ठंडी हो जाती है तो या तो आप उसको एक कॉटन के कपड़े में डालकर अच्छे से उसका पानी निचोड़ लीजिए, ठीक है, या फिर मैंने इसको तो हाथ से ही ना ऐसे ही निचोड़ लिया, जैसे हम मूली वगैरह निचोड़ते हैं, तो मैंने इसको ऐसे ही निचोड़ लिया और इसका पानी निकाल लिया। अब जो पानी निकला है वो हमें एक तरफ उठाकर रख लेना है, फेंकना नहीं है, क्योंकि इसमें काफ़ी विटामिन्स हैं। अब बची गाजर। गाजर को मैंने पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है और अगर आपके पास पोटैटो मैशर नहीं है तो जब आप इसको कपड़े में डालकर निचोड़ोगे तो इसका पूरा पानी भी निकल जाएगा और एक पेस्ट बन जाएगा इसका, थोड़ा दरदरा सा। वो हमें ऐसा ही रखना है। तो जी मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में लेंगे दही, और दही मैंने ली है यहाँ पर आधा लीटर। अब इस दही को हमें अच्छे से फेंट लेना है, तो मैंने इसको विस्कर से फेंटा है, आप इसको चम्मच से फेंट सकते हैं, आराम से हो जाएगी। इसमें बस लम्स नहीं रहने चाहिए। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले मैंने डाला है एक चाट मसाला जो मैंने घर पे प्रिपेयर किया है, जिसमें अलसी के बीज वगैरह भी मैंने रोस्ट करके डाले हैं, तो ये काफ़ी डाइजेस्टिव होता है, तो मैं इसको हर रायते में थोड़ा डालती हूँ। उसके बाद हम नमक डालेंगे स्वादानुसार। साथ ही मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर और एक चौथाई चम्मच काला नमक डाला है और बारीक कटा हुआ हरा धनिया अच्छे से डाला है। साथ ही मैंने डाल दिया है इसमें एक गाजर जो हमने बॉईल की थी, और जो गाजर का पानी निकला था वो भी इसी में हम डाल देंगे और इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। प्रोसेस पूरा हो चुका है। अब हम इसको रख देते हैं एक तरफ और गैस पर रखते हैं हम एक बर्तन। आप यहाँ कोई भी बर्तन या कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम लेंगे दो चम्मच देसी घी। यहाँ पर याद रहे कि यहाँ पर हमें देसी घी ही डालना है, क्योंकि इसके फ्लेवर से ही इस रायते में टेस्ट आएगा। साथ में मैंने इसमें डाला है एक चुटकी भर हींग।
हींग से इसमें काफ़ी अच्छी खुशबू आएगी और डाइजेस्टिव भी रहेगा। इसी के साथ मैंने यहाँ पर डाला है करी पत्ता। करी पत्ता मैंने पाँच छः पीसेस यहाँ पे डाले हैं। उसी के साथ मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी इसी में डाल दी है। आप चाहें तो ऑप्शनल है, लाल मिर्च भी आप अपने रायते में डाल सकते हैं या रेड चिली फ्लेक्स भी आप डाल सकते हैं। उसी के साथ मैंने डाला है आधा चम्मच जीरा और जब ये अच्छे से चटकने लगे और अच्छे से भुन जाए तो हमें गैस कर देनी है बंद। और ये जो हमारा तड़का बनकर तैयार हुआ है, इसमें इन सारी चीज़ों का अरोमा अच्छे से घी के अंदर आ जाएगा और ये हम डालेंगे अपने रायते के ऊपर। और इसको मिक्स करके अच्छे से और ऊपर से काली मिर्च का पाउडर आप डालकर और तब ये रायता खाइए और इसको खाइए आप मक्के की रोटी या बाजरे की रोटी के साथ, जो कि इसके स्वाद को और भी दुगना कर देगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाना ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम से मिल सके। और आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं जहां पर आपको ऐसी ही ढेर सारी रेसिपीज़ देखने के लिए मिलेगी। साथ ही आप इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एंजॉय कीजिए ऐसे ही ढेर सारी रेसिपीज़ का। और मैं फिर से आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।